हाई गाईस मैं हूँ आफके दोस एंड होस्ट कभीर बात करते हैं क्रिकट की पूरो चीप सेलेक्टर ने माना रिसब पंत फिट नहीं विकेट कीपिंग भी कमजोर जनाब जी हाँ जनाब भारत ने ऑस्टेलिया के खिलेगे दूसरे और सिड्नी में सुरू हुए तीसरे टेस्ट के लिए अनुभी विकेट कीपर रिजमान सा की जिगा रिसब पंत को चुना है लेकिन भारत का यहाँ फैसला उस समय गलत साभित होता दिखाई दिया जब तीसरे टेस्ट के पहले एक दिन गुरुवार को पंत ने ऑस्टेलिया के लिए डेबियो करने वाले युवाज स्वलामी बलिवाज विल पुकोवस्की को दो बार जीवन्दान दे दिया लिसर पंत ने सिर्णी टेस्ट के पहले दिन दो बार पुकोवस्की को जीवन्दान दिया पंत ने पहले 26 और फिर 32 रन के स्कोर पर पुकोवस्की का कैच छोड़ा पंत ने पहले रवी चंदर अस्विन की गैद पर और पिर महमुश सिराज की गैद पर उनका कैच छोड़ इसके बाद पुकोवस्की ने इजी बंदान का फाइदा उठाता हुए अपने पहले ही टेस्ट मैच में बासेटरनु की अर्सद किये पारी खेली और बाद में उन्हें तेज गैदबाज नवदीफ सैनी ने आउट किया 25 खराफ विकेट कीपिंग की सोशल मेडिया पर काफी ज़्यादा अलोचना हो रही है अब पूरो भारती विकेट कीपर तथा चैन करता प्रमुक MSK परसाद ने कहा है कि पंत को अपनी फिटनेस के साथ साथ विकेट कीपिंग पर भी काम करने की जरुत है प्रसाद ने कहा सबसे पहले उन्हें अपनी फिटनेस पर काम करना चाहिए ना केवल अपनी सामाई ये फिटनेस बलकि विकेट कीपिंग के लिए विसेज फिटनेस पर भी गैदु को पकलने के लिए विकेट कीपर दोनों तरफ मुमेंट करना पड़ता है प्रसाद ने कह कि पन्त को काफी अभ्यास करने की चलूरत है पूर्विकेट कीपर ने कहा कि उन्हें वापस अपनी बन्यादी चीज़ु में सुधार करना होगा उन्हें विकेट कीपिंग रियक्शन टाइम पूरवा नुमान और कैळ को अंत्र तक देखने की कौसल में सुधार करना होगा में पिछली बार 2018 2019 में जब ऑश्टिया का दोरा किया था तो पंत ने शिजनी में बनले से सांदार प्रदसन किया था और 119 रनों की सत्किया पारी भी खेली थी तो इस बार पंत ने जिस तरीके से कुकोवस्की के दो कैट चोड़े हैं तो उसके बार सोशिल मेडिया पर उनक चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और बैल आइकन को क्लिक कर दिए और इसी लेटिस कबरों के साथ बने रहे हमारे साथ जनाब चैहिंग चैवारत